जय हिंद, मैं सौरभ और आप मेरे साथ सबल थर्टी के टेस्ट संख्या 36 यानी 36 में जुड़ रहे हैं। इस सेट को तैयार किया है सचिवालय सहायक के पद पर कार्यरत श्री रविशंकर जी ने। आज दिनांक 22 मई 2020 है और मैं अपने पहले प्रश्न की तरफ बढ़ता हूं। किस राज्य से गुजरने वाले प्रवा-, प्रवासी श्रमिकों के लिए चरण पादुका अभियान शुरू किया गया है? इस अभियान के तहत प्रवासी श्रमिकों को जूते और चप्पल प्रदान किए जा रहे हैं। उत्तर है मध्य प्रदेश। मैं इस क्वेश्चन को डेली डोज संख्या 245 के क्वेश्चन नंबर 11 में बेहतर तरीके से डिस्कस किया है, तो बिना समय बर्बाद किए हुए आगे बढ़ते हैं और आप वहां से उसे देख लेंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। लाहौर में राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन संपन्न हुआ। उत्तर है उन्नीस सौ उनतीस। यह अधिवेशन 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर में हुआ, जिसकी अध्यक्षता हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया एवं इसमें उन्होंने प्रस्ताव रखा पूर्ण स्वराज का। ध्यान देंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। उन्होंने पूर्ण स्वराज की मांग रखी और नेहरू जी ने कहा कि हमारा लक्ष्य सिर्फ स्वाधीनता प्राप्त करना है, हमारे लिए स्वाधीनता ही पूर्ण स्वतंत्रता है। और इसी बात को लेकर रावी नदी के तट पर भारतीय स्वाधी-, स्वाधीनता का झंडा फहराया गया एवं सभी प्रांतीय कांग्रेस कमेटी को एक निर्देश दिया गया कि 26 जनवरी को पूर्ण स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाएं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ब्रिटिश काल में निम्नलिखित में से किसे, किसके प्रयास से रेल, डाक तार जैसी व्यवस्थाओं की भारत में शुरुआत हुई? उत्तर है लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी का शासनकाल भारत में 1848 से अड़तालीस सौ छप-, अठारह सौ छप्पन तक रहा। यह भारत के गवर्नर जनरल इस दौरान जब रहे तो इन्होंने अ-, 1848 से उनचास में इन्हीं के समय में द्वितीय सिख आंग्ल सिख युद्ध हुआ था एवं पंजाब के अंतिम शासक महाराणा दिलीप सिंह को इन्होंने पेंशनर बनाकर लंदन भेज दिया। तथा एक बात बहुत ही फेमस क्वेश्चन बनता है, लॉर्ड डलहौजी ने ही राज्य हड़प नीति अपनाई और इसके तहत भारत में ब्रिटिश शासन का विस्तार किया। प्रथम रेल यात्री ट्रेन भी, प्रथम रेल यात्री ट्रेन 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को इन्हीं के शासनकाल में चलाया गया, जो कि कुल 34 किलोमीटर चला और कहां से कहां तक, तो बॉम्बे से थाने तक चलाया गया। साथ ही साथ अठारह सौ तिरपन में ही भारतीय नागरिक सेवा के लिए लिखित परीक्षा भी इन्हीं के समय में शुरू हुई। तथा इन्होंने अंग्रेजों के लिए, ध्यान देंगे, इन्होंने अंग्रेजों के लिए ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला को बनाई। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है।
तथा अठारह सौ बानवे में ही इन्होंने एक और काम किया था, लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत सरकार ने हाल ही में किस संस्था से भारत के गरीब परिवारों को कोविड 19 यानी जो कोरोना का केस चल रहा है उससे संबंधित है, ठीक है, तो कोविड 19 से बचाने के लिए 750 मिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किया है? उत्तर है विश्व बैंक। और इसको मैंने आज ही के डेली डोज संख्या 246 के क्वेश्चन नंबर 19 में डिटेल डिस्कशन किया है, तो आप वहां से इसे देख लेंगे। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? उत्तर है कटक। अब जब बात <coughs> चावल संस्थान अनुसंधान संस्थान की आई है तो हम थोड़ी सी इस पे नजर डालते हैं। ध्यान देंगे, यहां पर बात देश की हुई है, भारतीय की। अगर यही क्वेश्चन अंतरराष्ट्रीय बनता है तो अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान है लॉस बानोस, यानी फिलीपीन, फिलीपींस में। ये फिलीपींस का एक शहर है लॉस बानोस। और अगर राष्ट्रीय कहे तो वहां पर आंसर होगा कटक। अब बात जब फिलीपींस की आती है तो हम जान लेते हैं कि फिलीपींस के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है, रोड्रिगो ड्यूटर्टे। और वहां की राजधानी आप सभी को पता होगा मनीला, और वहां की मुद्रा क्या है, पेसो। और पेसो का कीमत लगभग लगभग भारत के डेढ़ रुपए के बराबर होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में लैटेराइट मिट्टी पाई जाती है? तो अगर हमें पता होगी लैटेराइट मिट्टी किस क्षेत्र में मिलती है तो हम इस क्वेश्चन का आसानी से जवाब ऑप्शन को एलिमिनेट करके लगा सकते हैं। जैसे आप ध्यान देंगे कि लैटेराइट मिट्टी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में मिलती है। तो कर्क रेखा किसे कहते हैं? तो जो जीरो डिग्री अक्षांश से ऊपर साढ़े तेईस डिग्री तक जो है कर्क रेखा है, सा-, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को ही यानी नॉर्थ लाइन को ही हम कर्क रेखा बोलते हैं, तथा साढ़े तेईस डिग्री साउथ लाइन को हम मकर रेखा बोलते हैं, और इसी के बीच में लैटेराइट मिट्टी पाई जाती है। तो वैसे भी हमें पता है कि <coughs> जब ग्लोब पर हम देखते हैं तो हमारा सबसे नीचे वाला पॉइंट छः डिग्री चार मिनट के लगभग होता है, ठीक। तो इससे ऊपर और कर्क रेखा हम देखते हैं कि गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक काटते हुए निकलता है, तो कहीं ना कहीं हमारा ऑप्शन इसी के बीच होना चाहिए। और इस तरह से अगर देखा जाए तो हमारा आंसर कर्नाटक और तमिलनाडु जाता है, ठीक है। ऐसे मैं डिस्कस कर देता हूं कि लैटेराइट कहां कहां हमारे देश में मिलता है। तो ध्यान देंगे आप कि तमिलनाडु की पहाड़ी के निचले क्षेत्रों में। इसके आगे बढ़ें तो कर्नाटक का जो कुर्ग जिला है वहाँ पर भी। इससे आगे बढ़ें तो केरल राज्य के समुद्री तटों पर भी, साथ ही साथ महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में भी और वेस्ट बंगाल तथा उड़ीसा के जो पठारी भाग हैं उधर भी लेटेराइट मिट्टी मिलता है। और यहाँ से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन-कौन से फसल उगाने के लिए यह महत्वपूर्ण होता है। तो उत्तर है चावल, कपास, गेहूं, दाल, मोटे अनाज, सिनकोना, चाय और कहवा के लिए यह मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पेप्सी का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आपने इस समय देखा होगा सलमान खान को पेप्सी का प्रचार करते हुए, तो वही वर्तमान में पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? आपको पता होगा कि 1707 के बाद मुगल शासन का पतन स्टार्ट हो गया रहता है और इसी क्रम में अकबर द्वितीय मुगल शासन के अंतिम होने के दूसरे शासक थे, यानी अंत होने से पहले जो बहादुर शाह <coughs> सॉरी <coughs> बहादुर शाह जफर अंतिम शासक थे और इनसे ठीक पहले अकबर द्वितीय शासक थे। और चूंकि ब्रिटिश की हुकूमत काफ़ी बढ़ चुकी थी, इसलिए अकबर द्वितीय ने राम मोहन राय को राजा की उपाधि देकर, यानी कि राजा राम मोहन राय कहकर, और इनको इंग्लैंड भेजा वहां की महारानी से, वहां की महारानी को ये सिफारिश करने के लिए कि आप हमारा कुछ पेंशन बढ़ा दीजिए, क्योंकि इस समय तक भारत के जितने भी मुगल सल्तनत के शासक थे वो एक तरह से पेंशनर की ज़िंदगी जी रहे थे। लेकिन इस बात को वहाँ की महारानी ने सुनने से, यानी इस दरख्वास्त को वहाँ की महारानी ने नकार दिया। और इसके बाद अंतिम जो मुगल बादशाह बने वही बहादुर शाह जफर थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार के के बिरला फाउंडेशन द्वारा हिंदी में सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है? उत्तर है व्यास सम्मान। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? तो ध्यान देंगे, हम त्रिवेणी नहर के बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। ये त्रिवेणी नहर जो है वो भारत में बिहार के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र के चंपारण जिले की सिंचाई करने के लिए बनाई गई थी और यह बनाया गया था 1909 में। अब जब इतना बात कह दिए तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि चंपारण जिले में कौन सी नदी है। तो वहां से ध्यान देंगे आप कि जो गंडक नदी है उसके लेफ्ट साइड से, यानी कि लेफ्ट कोस्ट पे, यानी बाएं तट से यह नहर निकाला गया, जिससे फायदा क्या हुआ कि जो जगह अब तक सूखा रहता था वहां कोई फसल नहीं उपजाए जाते थे, वहां पर प्रायः धान, गेहूँ, जौ, गन्ने की कृषि बड़े मात्रा में होने लगी। तो आपके क्वेश्चन का उत्तर हुआ गंडक नदी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? आप सभी को पता होगा कि कांग्रेस के संस्थापक एओ ह्यूम थे। बात ऐसी थी कि जब अंग्रेजों ने देखा कि हुकूमत कमजोर पड़ने लगी और भारतीय अपने स्वाधीनता के लिए आंदोलन करने लगे, तो उन्होंने एओ एओ ह्यूम जो ब्रिटिश अधिकारी, रिटायर्ड अधिकारी थे, इनको एक सेफ्टी वॉल्व के तौर पे तैयार करके कांग्रेस नामक संगठन बनाने को कहा तथा इसमें जो भारत के शिक्षित वर्ग के लोग थे जो कि उस समय आंदोलन में लगे हुए थे, उनको एक तरफ इस प्लेटफॉर्म पे लाने की बात कही। आपको पता भी होगा कि इंग्लैंड के संसद का नाम कांग्रेस ही है। तो इसी के तहत उन्होंने इन सारी चीज़ों का एक स्ट्रैटेजी बनाया और सेफ्टी वॉल्व के तौर पे कांग्रेस बनाने का सलाह एओ ह्यूम को दिया और एओ ह्यूम इसके संस्थापक रहे। तथा ध्यान देंगे आप कि व्योमेश चंद्र बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की और यह अध्यक्षता कहाँ हुआ? तो बॉम्बे के गोकलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ, जिसमें कुल बहत्तर सदस्य शामिल हुए। तो ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन बनते रहते हैं एग्जाम में, तो जो लिंकिंग फैक्ट्स हैं उनको आप अगर पॉसिबल हो तो अपने साथ साथ लिखते भी चलेंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी पंचवर्षीय योजना के योजनाकार कौन हैं? आप सभी ने पढ़ा होगा पीसी महालनोबिस के बारे में, ठीक। दूसरी पंचवर्षीय योजना से पहले पंच पहली पंचवर्षीय योजना के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो पहली पंचवर्षीय योजना कब आई? तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक, पांच सालों तक, ठीक है। और वह आधारित था हैराड डोमर मॉडल पे, जिसमें कि सबसे ज्यादा ध्यान किस चीज पे दिया गया? तो हमको पता है कि देश हाल ही फिलहाल में आजाद हुआ था सैंतालीस में, बहुत स्थिति सही नहीं थी, कृषि को बढ़ावा देकर ही हम आगे बढ़ सकते थे, इसलिए पहले पंचवर्षीय योजना में क्या किया गया? कृषि को बढ़ावा दिया गया और इसमें विकास का लक्ष्य रखा गया 2.1 परसेंट और इसको हमने पार करके 3.6 परसेंट तक का विकास हासिल किया। इस चीज से गवर्नमेंट ने एक्टिव होकर और 1956 में दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि पीसी महालनोबिस मॉडल पे आधारित था, इसमें इंडस्ट्री के बारे में सोचने लगा ताकि उद्योग उत्पन्न हो और देश का विकास और तेजी से हो। तो ध्यान देंगे कि पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि को महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए दिया गया तथा दूसरी पंचवर्षीय योजना में सरकार ने भारी उद्योगों पर ध्यान आकर्षित किया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो आपको मैं एक बात बता दूँ कि इसका आंसर होगा मानव विकास रिपोर्ट। और इस प्रश्न को मैंने डेली डोज, जो सुबह आपको करंट अफेयर्स का मिलता है, उसके डेली डोज संख्या दो में क्वेश्चन नंबर सत्रह मैंने पूरा अच्छे से लगभग एक मिनट का टाइम लेकर के डिस्कस किया है। आप वहाँ से इसकी विस्तृत जानकारी ले लीजिएगा। अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण कराया? तो आपका उत्तर होगा शेरशाह सूरी। अब शेरशाह सूरी से जो रिलेटेड फैक्ट्स हैं उसको जान लेते हैं। शेरशाह सूरी के बचपन का नाम फरीद था और इनके पिता का नाम हसन खां था। उस समय हसन खां जौनपुर के शासक थे और जौनपुर मुस्लिम शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र था। साथ ही साथ शेरशाह से संबंधित एक क्वेश्चन आता है कि शेरशाह ने अपने बचपन में शिक्षा कहाँ से ली? तो शेरशाह ने अपने बचपन की शिक्षा जौनपुर से ली थी। अब शेरशाह के साथ हुआ क्या कि शेरशाह बिहार में उस समय शासक थे बहार खां लोहानी, उन्हीं के बॉडीगार्ड का काम करते थे। संजोग बस उनकी मृत्यु हो गई और उनकी विधवा से शेरशाह ने शादी कर ली और इस तरह से शेरशाह बिहार का शासक बना तथा 1540 से 1545 तक <coughs> शेरशाह ने शासन किया। और इसी ने मुगलों को अपने समय में जो इसका प्रण था कि एक बार कम से कम बाहर कर दूँगा, तो इसी ने मुगल सल्तनत की नींव भारत से एक बार एटलीस्ट उखाड़ दिया, जो कि 1540 से लेकर और 1555 तक भारत में मुगलों का शासन नहीं रहा। फिर 1556 से शासक आता है, जब आपको पता होगा कि इब्राहिम लोदी से लड़ाई होती है। तो अभी फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं अगले, सॉरी इब्राहिम लोदी नहीं, सिकंदर लोदी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़, तो इससे एक छोटा सा फैक्ट और है जिसे ध्यान दे लेते हैं कि जो जीटी रोड था इसका नाम जीटी रोड उस समय नहीं था और उसका विस्तार जो था वो सोनार गाँव बंगाल से लेकर पेशावर तक था और इसका नाम शेरशाह सूरी मार्ग था। लेकिन जब ब्रिटिश हुकूमत बढ़ने लगी तो अठारह में लॉर्ड ऑकलैंड द्वारा इसका नाम बदलकर जीटी रोड अर्थात ग्रांड ट्रंक रोड कर दिया गया, जो कि वर्तमान में अमृतसर से लेकर और कोलकाता तक फैला हुआ है। साथ ही साथ शेरशाह ने दो तरह के सिक्के चलवाए, एक चांदी के सिक्के चलवाए जिसको कि रुपया कहा गया और एक तांबे का सिक्का चलवाए जिसे कि दाम कहा गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार बिहार राज्य में लिंगानुपात क्या है? उत्तर है 918। अब बात जब लिंगानुपात की आई है तो यहाँ से जो संबंधित क्वेश्चन बनते हैं उन पे नजर डालते हैं। तो अगर बात भारत के लिंगानुपात की करें तो नौ है। अब लिंगानुपात होता क्या है? तो प्रति हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या देखी जाती है। तो भारत का लिंगानुपात क्या है कि संपूर्ण भारत में एक हजार पुरुषों पर नौ महिलाएं हैं, जबकि बिहार में 918 महिलाएं ही 1000 पुरुषों पर हैं। सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा है, जहां की संख्या 879 यानी आठ है। और सबसे कम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश दमन दीव है, जहां की 1000 पर सिर्फ 618 लड़कियां हैं। सबसे अधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी है, जहां की 1000 पुरुषों पर 1038 महिलाएं हैं। और सबसे अधिक लिंगानुपात वाला भारत का राज्य केरल है, जहां 1000 पुरुषों पर एक हजार चौरासी महिलाएं हैं। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा एक मनरेगा का उद्देश्य है? ठीक, इस क्वेश्चन का भी मैंने डिटेल चर्चा डेली डोज संख्या दो के क्वेश्चन नंबर दो में किया हुआ है, लेकिन इसका उत्तर जान लेते हैं कि इसका उत्तर होगा डी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ये जो तार्किक क्षमता के प्रश्न हैं उनको छोड़ते हैं और हम जीएस के प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगर आप सभी को जरूरत हो तो आप बता देंगे हमें कि आप इस तार्किक अभिक्षमता और मैथ्स के क्वेश्चन का भी डिस्कशन करा दें, तो मैं इन सारे क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर दूंगा। हम अग, अपने अगले प्रश्न 27 की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी ऑनलाइन भुगतान प्रणाली है? उत्तर है एन ई एफ टी। अब ध्यान देंगे एन ई एफ टी के बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। ध्यान देंगे यह एक इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर सिस्टम है जिसे भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा मेंटेन किया जाता है और इस सिस्टम को 2005 में institute for development and research in banking technology, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है I D R B T, द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। यह इलेक्ट्रॉनिक संदेशों के माध्यम से किया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शहर और उसकी विशेषताओं का सही मिलान निम्नलिखित में से किनमें किया गया है? आप हमें बताएंगे। मुरादाबाद चमड़ा, कपड़ा या चमड़ा, फिरोजाबाद कांच और कांच के उत्पाद, कानपुर पीतल के बर्तन या फिर वाराणसी हथकरघा और हस्तशिल्प। तो ये मल्टीपल ऑप्शंस का क्वेश्चन है जिसमें फिरोजाबाद कांच और कांच के उत्पाद भी सही है और वाराणसी हथकरघा और हस्तशिल्प भी सही है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र की खाद्य श्रृंखला में जीवों के अंतिम समूह बैक्टीरिया और कवक होते हैं जिन्हें कहा जाता है। तो आपका उत्तर है अपघटक।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में किस क्षेत्रीय और वैश्विक आर्थिक समूह का भाग है? उत्तर है जी ट्वेंटी। अब जब जी ट्वेंटी की बात आई है तो थोड़े से जो फैक्ट्स हैं वो जी ट्वेंटी के बारे में जान लेते हैं। जी ट्वेंटी में होता क्या है कि 20 राष्ट्रों के या तो वित्त मंत्री या फिर जो उनके केंद्रीय मिनिस्टर होते हैं या फिर जो उनके केंद्रीय बैंक के गवर्नर का समूह है, ठीक, वो भाग लेते हैं। इसमें है क्या कि 19 देश शामिल होते हैं तथा एक यूरोपीय संघ शामिल होता है और इसका प्रतिनिधित्व यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष करते हैं और यूरोपीय केंद्रीय बैंक के द्वारा ही यह किया जाता है। ध्यान देंगे जी ट्वेंटी की स्थापना 1999 में हुई, ठीक। और इसके जो ध्यान, एक फैक्ट यहाँ पे और आप ध्यान देंगे, कभी-कभी लोग 1999 और 2008 में कंफ्यूज कर जाते हैं, तो ध्यान देंगे कि इसकी स्थापना 1999 में हुई, जबकि 2008 से राज्यों के प्रमुखों का शिखर सम्मेलन सम्मेलन शुरू हुआ। इसके कुल सदस्य देश हैं 20, जिनके नाम मैं आपको यहाँ नहीं बता रहा, और इसका उद्देश्य जान लें क्योंकि वहां से क्वेश्चन आते हैं। तो इसका उद्देश्य है वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रणालीबद्ध, महत्वपूर्ण और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाने के लिए महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करना। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। संविधान का उल्लंघन करने के लिए किस निष्कासन को महाभियोग की प्रक्रिया से आरंभ किया जाता है? उत्तर है राष्ट्रपति। इससे संबंधित दो तीन क्वेश्चन बनते हैं जिसको आप ध्यान दें। भारत के संविधान में महाभियोग संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया, यही अपने आप में एक क्वेश्चन है और बहुत बार आया हुआ भी है। अब आगे बढ़ते हैं इसी में, तो ध्यान देंगे कि महाभियोग वह प्रक्रिया है जिसके इस्तेमाल से अगर राष्ट्रपति पर लगा हो तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 61 के अनुसार इन पर महाभियोग लगेगा। अगर सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट के जज पर लगा हो तो वो अनुच्छेद 124 का 4 या 5 या फिर 217, 218 के तहत प्रक्रिया करके और इनको हटाया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। राजकोषीय घाटा क्या है? उत्तर है राजस्व घाटे की पूर्ति करने के लिए सरकार द्वारा उधार ली गई धनराशि। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इनमें से कौन से गरीबी से प्रेरित प्रवासन से के नकारात्मक सिंड्रोम बल हैं? उत्तर है वैश्वीकरण, उदारीकरण और निजीकरण।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प महात्मा गांधी के दांडी मार्च के उद्देश्य से बिल्कुल भी जुड़ा हुआ नहीं है? उत्तर है विदेशी कपड़ों का बहिष्कार करना, क्योंकि दांडी मार्च के समय हुआ क्या था कि अंग्रेजों का कहना था कि आपको नमक नमक कानून के खिलाफ जो बात चल रही थी तो उसको मानना है उनकी बातों को। हमने क्या किया कि उनकी बातों को नहीं मान करके और सविनय अवज्ञा आंदोलन किया तथा खुद से उनके नमक कानून को ब्रेक करके खुद नमक बनाया गया और ये पूर्ण स्वराज के लिए देशव्यापी जन भागीदारी भी बना। तो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन डी होता है जो इसका आंसर नहीं होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। गुजरात समुद्र तट पर स्थित प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर को निम्नलिखित में से किसने नष्ट किया? आंसर है महमूद गजनवी। महमूद गजनवी के बारे में थोड़ी बहुत जो क्वेश्चंस बनते हैं उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। आप ध्यान देंगे कि सबसे पहला क्वेश्चन बनता है महमूद गजनवी कौन था? तो महमूद गजनवी पहला तुर्क आक्रमणकारी था जो भारत जो भारत पर अपने पहले आक्रमण में ही सफल रहा। इसके पहले भी तुर्क आक्रमण हुए लेकिन वो सफल नहीं रहे। और इसके टाइम जो शासक थे भारत में वो जयपाल थे। लगभग 1000 ईस्वी के समय की यह बात है और इसने जयपाल को पराजित किया, जिसका सदमा जयपाल बर्दाश्त नहीं कर सका और उन्होंने आत्महत्या कर ली। और तब से लेकर लगातार कुल 17 बार तक इसने भारत पर आक्रमण किया, जिसमें 1025 ईस्वी में इसने 16वां आक्रमण किया, सोमनाथ मंदिर को नष्ट किया। और यह सोमनाथ मंदिर को जब नष्ट करके वापस जा रहा था तो जाटों ने इसका विरोध किया और इसी का बदला लेने के लिए वो 1027 में वापस सत्रहवां आक्रमण के लिए भारत आया और खोखर जाटों के साथ उस, उसने खोखर जाटों को पराजित किया। और इसके बाद जब वहां गया तो वो भी काफी बुरी तरह से घायल हो चुका था और उसकी मृत्यु हो गई। लेकिन एक इंपॉर्टेंट फैक्ट सोमनाथ मंदिर से हम जान लेते हैं कि सोमनाथ मंदिर का निर्माण सबसे पहले भीम प्रथम ने किया था। ध्यान देंगे कौन? भीम प्रथम ने किया था। और इसको चूंकि महमूद गजनवी नष्ट कर चुका था तो दोबारा इसको बनवाने का काम सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इंसुलिन उत्पादित होता है, उत्तर है पेंक्रियाज यानी अग्नाशय द्वारा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हम वैसे ही प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो एक फैक्ट बेस्ड हो। अगर वो वन लाइनर क्वेश्चन और उसे एक ही क्वेश्चन बनता है तो उसे मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप उसे रट डालें। अगला प्रश्न है 37 नंबर, सूफीवाद के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? उत्तर है पहले हम ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं। वे संगीत और उपदेशों के जरिए आध्यात्मिकता का प्रचार करते थे। दूसरा ऑप्शन है सूफी उनके धार्मिक दृष्टिकोण में बहुत ही रूढ़िवादी होते थे। तीसरा ऑप्शन है सूफी धार्मिक संप्रदाय या सिलसिला में संगठित होते थे। चौथा ऑप्शन है इनसे पीरी मुरीदी परंपरा का आरंभ हुआ। इसमें मल्टीपल ऑप्शन सही लग रहे हैं, जिसमें पहला ऑप्शन भी सही है, वे संगीत और उपदेशों के जरिए आध्यात्मिकता का प्रचार करते थे। ऑप्शन नंबर तीन यानी सूफी धार्मिक संप्रदाय या सिलसिला के संगठित में संगठित होते थे, ये भी सही है। और चौथा ऑप्शन इनमें पीरी मुरीदी परंपरा का आरंभ हुआ, ये भी सही है। तो इस तरह से हमारा सैंतीस का ऑप्शन होता है बी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विभूत विद्युत विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? उत्तर है वोल्ट। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मालविकाग्निमित्रम के लेखक कौन है? मैं इसका आंसर बता देता हूं, कालिदास। लेकिन कालिदास की जितनी भी पुस्तकें हैं उसको मैंने आज ही के डेली डोज में 246 में शुरुआत में ही जब मैं उसको शुरू किया हूं तभी इसको पूरे इन डिटेल में बताया हूं कि कालिदास की कौन-कौन सी पुस्तकें हैं, तो उसे आप एक बार देख करके नोट कर लें। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 1946 में गठित सर, अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस विभाग के मंत्री थे? उत्तर है खाद्य एवं कृषि। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वायु का वेग संबंधित है? उत्तर है तापमान से। आप सभी को <coughs> आप सभी को भी पता होगा कि जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो हल्की हवा ऊपर की तरफ उठने का प्रयास करेगी और भारी हवा जो होगी वो नीचे की तरफ, और इसी दरमियान क्या होगा, वायु का वेग बढ़ेगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है? उत्तर है अधिवृक्क अधिवृक्क ग्रंथि से। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कंप्यूटर में वायरस संबंधित है, तो जब बात वायरस की आई तो आप एक बात ध्यान रखेंगे कि ये सॉफ्टवेयर का क्वेश्चन है, ठीक है, और सॉफ्टवेयर यानी कि प्रोग्राम से संबंधित होगा, तो इसका उत्तर है प्रोग्राम। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यदि एक पेंडुलम से दोलन कर सॉरी यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाए तो क्या होगा, यानी घड़ी की स्थिति क्या होगी। तो एक बात आप याद रखेंगे कि पृथ्वी तल से चाहे आप ऊपर जाएं या फिर चाहे आप नीचे जाएं, पृथ्वी का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो घटेगा, अर्थात जो उसका जी का मान है वो क्या होगा, कम होगा। अब एक बात यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि इस केस में एक फॉर्मूला लगता है, T is equal to root under L upon G, यानी एल बटा में जी। यहाँ पर टी क्या है, टाइम पीरियड है, एल क्या है, लेंथ ऑफ पेंडुलम यानी पेंडुलम की लंबाई है, और जी क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ है। अब एक बात बताइए कि छः बटे चार, छः बटे तीन लिख रहे हैं तो आंसर आपका आ रहा है दो। अगर आप छः बटे एक लिखेंगे तो आंसर आ जाएगा छः, क्योंकि एक से कटेगा। ठीक उसी तरह से जैसे जैसे जी का वैल्यू कम होगा एल का मान बढ़ता जाएगा, और जब एल का मान बढ़ेगा तो उसके बराबर में टी लिखा हुआ है, यानी कि एल और एल का मान बढ़ेगा तो टी का भी मान बढ़ेगा, अर्थात टाइम पीरियड बढ़ेगा। और किसी काम को करने में अगर टाइम बढ़ता है इसका मतलब वो काम धीरे धीरे हो रहा है, और जब काम धीरे धीरे हो अर्थात घड़ी सुस्त हो जाएगी। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात को समझ चुके होंगे, नहीं समझे होंगे तो मेरी बात को अक्षरशः कॉपी पर लिखेंगे, शायद समझ में आ जाएगी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ क्या है? उत्तर है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं। उत्तर है वर्गीस कुरियन। और श्वेत क्रांति का संबंध किस चीज से? तो आप सभी को पता होगा कि दूध उत्पादन में आशातीत बढ़ोतरी ही श्वेत क्रांति कहलाएगी। क्रांति का अर्थ ही होता है कि किसी भी क्षेत्र में हम जितना एक्सपेक्टेशन किए थे या फिर जितना लक्ष्य रखे थे उससे ज्यादा उत्पादन होना ही क्या कहलाएगा? क्रांति कहलाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय फल है? उत्तर है आम। और आपको पता होना चाहिए कि भारत में आम किसकी देन है? तो पुर्तगालियों की देन है। जो अल्फांसो आए थे वो उन्होंने ही आम की एक प्रजाति आम दिया और आम के साथ साथ एक प्रजाति दिया था, अल्फांसो आम की प्रजाति। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? उत्तर है एम एस स्वामीनाथन। एक बार एम एस स्वामीनाथन। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नमेंट संस्थान कहाँ स्थित है? उत्तर है हैदराबाद में। अब थोड़ी सी जानकारी यहाँ से इकट्ठा करते हैं कि national, national institute for smart governance, इसकी स्थापना, ये जो फॉर्मेशन हुआ था इसका स्थापना नहीं हुआ था, ठीक है। फॉर्मेशन और एस्टेब्लिशमेंट दोनों में काफ़ी अंतर है। तो इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? 2002 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ बना? तो ध्यान देंगे कि ये 2002 में जब हुआ था तो उस समय हैदराबाद और तेलंगाना, आंध्र, आंध्र सॉरी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना अलग-अलग नहीं हुए थे। तो उस समय के हिसाब से ये आंसर लिखा हुआ है हैदराबाद, लेकिन अगर ऑप्शन में तेलंगाना भी है तो आपके लिए सही होगा, क्योंकि इसका जो हेडक्वार्टर है वो नानकरामगुडा, राजेंद्र नगर, हैदराबाद और तेलंगाना दोनों जगह पे है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
कुल, कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान निम्नलिखित में से किसके अनुभवों पर आधारित है? उत्तर है स्वामी विवेकानंद। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष कौन है? उत्तर है भारत के प्रधानमंत्री, अर्थात अगर वर्तमान की बात की जाए तो मिस्टर नरेंद्र मोदी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन बहुत पेटेंट क्वेश्चन है, इसे आप रट ही जाएंगे। उत्तर होगा अरुंधति राय। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सांद्र एच एन ओ थ्री के एक भाग को जब सांद्र एच सी एल के तीन भाग से मिश्रित किया जाता है तो कौन सा शक्तिशाली विलायक उत्पन्न होता है? उत्तर होगा एक्वारेजिया। अब ध्यान देंगे, एक्वारेजिया को अम्लराज की उपाधि मिली हुई है, लेकिन H two S O four को अम्लों का राजा कहते हैं। तो अम्लों का राजा कहेगा तो H two S O four और अम्लराज कहेगा तो एक्वारेजिया। और मैं आपको बता दूं कि इसी चैनल पे केमिस्ट्री के एसिड बेस सॉल्ट चैप्टर पूरी तरह से पढ़ाया हुआ है। और संयोग देखिए कि ये प्रश्न हमारे पढ़ाए हुए कंटेंट्स है, जहां मैंने एक्वारेजिया को बहुत अच्छे तरीके से डिटेल डिस्कस किया हुआ है। तो मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप जाएं चैनल पे, जो पार्ट वन है एसिड बेस सॉल्ट का, लेक्चर नंबर सिक्स दिखेगा वहां पे, और पार्ट वन में ही मैंने इस चीज़ को इन डिटेल पढ़ाया हुआ है। तो वहां से आप जा करके इससे पढ़ ले ताकि आगे आने वाले प्रश्न आपसे नहीं छूटें। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहां ले गया? उत्तर है दौलताबाद। ध्यान देंगे आप कि मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित कुछ बातें हम जान लेते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक का वास्तविक नाम जो था वो जौना खा था। इतिहास में इसे पागल बादशाह भी कहा गया है, लेकिन यह दिल्ली सल्तनत का सबसे पढ़ा लिखा शासक था तथा अरबी और फारसी भाषा का विद्वान भी था। और एक क्वेश्चन बहुत फेमस बनता है इब्न बतूता से लेकर के, तो ध्यान देंगे कि इसी के दरबार में इब्न बतूता जो था वो अफ्रीकी यात्री था और कहाँ से आया था? मोरक्को शहर से आया था, ठीक। तो मोरक्को से आया था और इसी के शासनकाल में इसी के दरबार में आया था। और इब्न बतूता की काबिलियत को देखते हुए इसने अपने दरबार में काजी नियुक्त किया था, जो इसके दरबार में आठ वर्ष तक लगभग काजी का काम किया। एक बात और भी आप ध्यान देंगे कि आखिर क्या वजह थी कि इसने अपने दिल्ली से राजधानी दौलताबाद ले गई। तो मोहम्मद बिन तुगलक ऐसा शासक रहा जो कि दिल्ली सल्तनत में सबसे ज़्यादा अगर किसी के शासनकाल में विद्रोह उत्पन्न हुआ तो वो था मोहम्मद बिन तुगलक का शासनकाल। दक्षिण भारत से काफ़ी दूर पड़ जाता था दिल्ली और दक्षिण भारत में हमेशा विद्रोह हुआ करते थे। लगभग कुल इसके टाइम में 27 विद्रोह हुए, जिसमें से 22 विद्रोह दक्षिण भारत में ही हुए। इस चीज़ को देखते हुए इसने निश्चय किया कि दक्षिण भारत के विद्रोह को दमन करने के लिए अपनी राजधानी ये देवगिरी ले गया, जिसको आप दौलताबाद कहते हैं, उसका नाम देवगिरी था और देवगिरी का ही नाम इसने बदल करके दौलताबाद किया और अपनी राजधानी दौलताबाद ले गया। लेकिन हुआ क्या कि संयोग खराब था और उत्तर भारत में फिर से विद्रोह पनपने लगा। अब यहाँ से छोड़ के जिस चीज़ के लिए गया था वही समस्या उत्तर भारत में होने लगी। तो पुनः उत्तर भारत के विद्रोह को कंट्रोल करने के लिए इसने अपनी राजधानी महज डेढ़ साल के अंदर ही फिर से दिल्ली शिफ्ट कर दी और इन्हीं सभी एक्टिविटीज़ को लेकर के इसे इतिहास में पागल बादशाह का दर्जा दिया गया। आगे बढ़ते हैं। जब प्लासी का युद्ध सत्रह ईस्वी में अपने चरम पर था तो कौन सिराजुद्दौला का साथ छोड़कर लॉर्ड क्लाइव के अधीन अंग्रेजों से जा मिला? उत्तर है मीर जाफ़र। अब एक बात आप ध्यान देंगे कि इतना तो आपको तय हो गया कि सत्रह में प्लासी का युद्ध हुआ था और बक्सर का युद्ध सत्रह में हुआ था। अच्छी बात है। आगे बढ़ेंगे इसी में तो आप ध्यान देंगे कि सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव के बीच सत्रह का युद्ध लड़ा गया था। और इसमें एक बात आप ध्यान देंगे कि इसके कुल चार सेनापति इसके साथ लड़ रहे थे, जिसमें से मीर मदान और मोहनलाल सिराजुद्दौला के साथ आखिरी समय तक लड़े और मारे गए तथा मौका का फायदा देखते हुए मीर जाफ़र और एक और सेनापति था राय दुर्लभ, ये दोनों जाकर के और रॉबर्ट क्लाइव का साथ पकड़ लिए। और यही वजह रहा कि जो युद्ध संभवतः एक अच्छा युद्ध होता और एक लंबे समय तक का युद्ध होता, महज 90 मिनट के अंदर, अर्थात भारतीय इतिहास के सबसे कम समय तक का जाने वाला युद्ध, केवल 90 मिनट में ही इस युद्ध का फैसला हो गया और सिराजुद्दौला पराजित हुआ। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जमशेदपुर किस नदी के किनारे है? उत्तर है स्वर्ण रेखा नदी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। श्री नरसिंह नारायण क्या थे? उत्तर है यह एक समाजवादी थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस देश की, सॉरी, किसी देश की प्रति व्यक्ति आय प्राप्त की जाती है? उत्तर है राष्ट्रीय आय एवं जनसंख्या दोनों से। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो आप सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन के हिसाब से सिंगापुर याद रखें, लेकिन आज़ाद हिंद फौज एक लंबी कहानी है जिस पर कि अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे तो मैं इसकी शुरुआत से लेकर के और किस तरह से आज़ाद हिंद फौज की बागडोर सुभाष चंद्र बोस के हाथ में गई और इन्हें स्थापना का श्रेय तक मिलने लगा सिंगापुर में, क्या कहानी थी, इन सभी चीज़ों को मैं इन डिटेल आपको बता दूंगा अगर आपके कमेंट आते हैं तो। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ थोड़ा सा प्रिंट मिस्टेक है, ध्यान देंगे। बयालीसवें संविधान संशोधन और छियासीवें संविधान संशोधन दोनों को मिला करके 11 आचार आदेशों को जोड़ा गया था, ठीक। और वो आचार आदेश थे मौलिक कर्तव्य के, तो इसे आप ध्यान देंगे, हो सकता है आपके पीडीएफ में सुधार भी कर दिया गया हो। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा, सॉरी, अगला प्रश्न हमारा है बंगाल का विभाजन कब हुआ? तो इसमें ध्यान देंगे आप कि बंगाल के विभाजन की जो निर्णय की घोषणा थी वो 19 जुलाई 1905 को भारत के जो तत्कालीन उस समय वायसराय थे, कौन? लॉर्ड कर्जन, उन्होंने कर दिया। लेकिन कोई भी काम कह देने के तुरंत बाद तो हो नहीं जाता, थोड़ा टाइम लगता है। तो इसको प्रभाव में आने में, यानी बंगाल विभाजन प्रभाव में आए तब तक का टाइम हो गया 16 अक्टूबर 1905। तो इसमें जो ऑप्शन में 15 अक्टूबर लिखा हुआ है उसे आप सुधार करके कर लेंगे 16 अक्टूबर 1905, ठीक है। तो ये तब से प्रभावित हुआ। देख, ध्यान देंगे कि इतिहास में इसी बंगाल विभाजन को बंग भंग आंदोलन भी कहा गया। और यह जो विभाजन था वो हिंदू और मुस्लिम के क्षेत्रीय बंटवारे के आधार पर हुआ था। कहीं ना कहीं यह अंग्रेजों की एक चाल थी, हिंदू मुसलमानों के बीच फूट डालो और राज करो। और इस चीज़ को लेकिन उस समय के जो लोग थे वो समझ गए और 1908 में संपूर्ण देश में आंदोलन हुआ कि हम बंग भंग आंदोलन अर्थात बंगाल विभाजन को नहीं मानते। और इसी के विरोध में 1908 में संपूर्ण देश में बंग भंग आंदोलन हुआ। और इस अशांति को बढ़ते हुए देख देखकर ब्रिटिश हुकूमत ने अपनी बात वापस ली और 1911 ईस्वी में इस बंटवारे को निरस्त समझा गया, यानी कैंसिल कर दिया गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वह पोषक चुनिए जो उर्वरकों में उपलब्ध नहीं होता है। तो आपने देखा होगा जो हमारे यहाँ खाद की बोरी आती है उर्वरक वाली, उस पर लिखा रहता है एन पी के। क्या लिखा रहता है? N P K, N for nitrogen, P for phosphorus और के फॉर पोटेशियम। तो ये तीन चीजें तो होती हैं, अब क्या नहीं होगा तो आयरन। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
हमारे वैज्ञानिक ने नीचे दी गई चार क्रांतियों के रूप में अन्न, मछली, दूध तथा तेल के उत्पादन में वृद्धि के लिए प्रयास किए हैं। इनमें से कौन सी क्रांति मछली के उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है? उत्तर होगा नीली क्रांति। ध्यान देंगे, नीली क्रांति मछली से संबंधित है, हरित क्रांति कृषि से संबंधित है। श्वेत और हरित कृषि में भी सबसे ज्यादा बढ़ोतरी हुई थी गेहूं में। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है और पीत क्रांति को ही पीली क्रांति भी कहते हैं और ये तेल उत्पादन अर्थात तिलहन से संबंधित है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, नीचे दिए गए रेशों में से उसे चुनिए जिसे लकड़ी के लुगदी, लुगदी यानी गुद्दा बोलते हैं उसको, से प्राप्त किया जाता है, फिर भी मानव निर्मित रेशा कहा जाता है। उत्तर है टेफ्लॉन। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक है। दाब जैसे ही है आपका आंसर पास्कल पे ही जाना चाहिए, तो आंसर होगा पास्कल। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इनमें से किस उपाय का पर्यावरण पर बुरा असर पड़ेगा? तो अगर वाटर शेड करते हैं तो वो भी अच्छा चीज़ है, संसाधन संरक्षण की तकनीकों पे काम करता है वो भी अच्छा है, अगर आप टंकियों के जरिए जल संचय करते हैं वो भी एक अच्छा कार्य है। तो इसमें आंसर हो जाएगा जुताई। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सिल्क रूट के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? इसमें हम पहले इसके ऑप्शंस पढ़ लेते हैं क्योंकि हो सकता है मल्टी, मल्टीपल ऑप्शन सही हो। आ, तो पहला ऑप्शन है सिल्क रूट का उपयोग केवल रेशम के व्यापार में किया जाता है, किया जाता था। दूसरा ऑप्शन है मार्ग सांस्कृतिक मन संचरण के लिए बढ़िया चैनल के रूप में भी कार्य करता था। अगला ऑप्शन है मिल्क रूट पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी सिल्क रूट में बट जाता है। अगला ऑप्शन है दक्षिणी <coughs> सिल्क रूट पर खोतान एक सबसे महत्वपूर्ण स्थान था। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए, अर्थात इसमें दूसरा नंबर सही लग रहा था, मार्ग सांस्कृतिक संचरण के लिए बढ़िया चैनल के रूप में भी कार्य करता था। और एक ऑप्शन हो सकता है दक्षिणी सिल्क रूट पर खोतान एक सबसे महत्वपूर्ण स्थान था। तो ये दोनों ऑप्शन सही है, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में पहली आर्थिक जनगणना कब की गई? उत्तर है 1977। और मैं आप सभी के कमेंट इस पे भी चाहूँगा कि अगर आपको जनगणना से संबंधित कि जनगणना पहली बार कैसे हुई, कब से शुरुआत हुई, क्या-क्या प्रोसेस रहा, इन सब के लिए इन डिटेल अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता देंगे। तब तक आप इसका आंसर याद रखेंगे कि पहली आर्थिक जनगणना 1977 में की गई। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सत्रहवें लोकसभा चुनाव कुल कितने चरण में संपन्न हुए? तो आप सभी को मुझे मैं उम्मीद करता हूं कि याद भी होगा कि ये चुनाव अभी हाल ही में बीता हुआ है 2019 में सात चरण में संपन्न हुआ था।
जिसमें बीजेपी की सरकार बनी है और वर्तमान प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यूनाइटेड किंगडम ने नया सिक्का ब्लैक होल किसके सम्मान में जारी किया है? तो इसका उत्तर होगा स्टीफन हॉकिंस। अब इतने बड़े आदमी का नाम आया तो इनके बारे में तो जानना जरूरी हो जाता है। तो ध्यान देंगे आप कि यह सिक्का क्या है और स्टीफन हॉकिंस के बारे में क्या फैक्ट है। तो ध्यान देंगे कि ब्लैक होल जो सिक्का है वो एक स्मारक सिक्का है। स्मारक सिक्का का मतलब कि ये सिक्का लेन देन के प्रचलन में यूज नहीं होगा, यानी मुद्रा चलन में ये नहीं होगा। इस सिक्के पर क्या होगा तो स्टीफन हॉकिंस का नाम लिखा हुआ होगा तथा ब्लैक होल का एक चित्र बनाया गया होगा। इस सिक्के को डिजाइन किसने किया, क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है, तो क्योंकि ये अभी हाल ही फिलहाल में इनकी मृत्यु हुई है, तो ध्यान देंगे कि इस सिक्के को डिजाइन किया है एडविना एलिस ने। किसने? एडविना एलिस ने। और एक और फैक्ट इससे इंटरेस्टिंग है कि ये सिक्का सोने तथा चांदी <coughs> में भी उपलब्ध है। साथ ही साथ इस सिक्के की कीमत 55 पाउंड से लेकर सात सौ पंचानवे पाउंड तक है, यानी इसे आप खरीद सकते हैं लेकिन लेन देन के लिए यूज नहीं कर सकते। एक बात और भी ध्यान रखेंगे यहां से कि इस सिक्के को यूनाइटेड किंगडम की रॉयल मिंट द्वारा जारी किया गया है। यह अब बात आती है स्टीफन हॉकिंस की, अभी तक तो सिक्के पर की बात कर रहे थे। स्टीफन हॉकिंस एक सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिक की श्रेणी में आते थे। वो भौतिक शास्त्री भी थे, कॉस्मोलॉजिस्ट यानी कि ब्रह्मांड के बारे में भी बहुत अच्छा नॉलेज रखते थे तथा एक बेहतर लेखक भी थे। साथ ही साथ ब्लैक होल जब बात कही गई है तो इनके लाइफ से क्या जुड़ा था, तो इन्होंने black hole Hawking, Hawking radiation के लिए पहचान बनाया अपना, यानी कि ये इसी के लिए जाने जाते थे। साथ ही साथ इनके मृत्यु का कारण ये रहा कि जब इनकी उम्र लगभग 21 वर्ष की थी <coughs> तभी इनको एक बीमारी हुई मोटर न्यूरॉन, जो कि बहुत खतरनाक बीमारी साबित हुई और जिसका कारण रहा कि धीरे-धीरे इनकी पूरी बॉडी लकवाग्रस्त हो गया और इनका डिमाइस हो गया, यानी निधन हो गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया तो कब किया? आपका उत्तर है अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन से दो परोक्ष कर हैं? परोक्ष का मतलब इनडायरेक्ट कर की बात कर रहा है, तो उत्तर हो जाएगा बिक्री कर एवं उत्पादन शुल्क। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत के वायुसेना प्रमुख कौन है? तो मुझे उम्मीद है आप सभी को याद होगा कि राकेश कुमार सिंह भदौरिया भारत के वायुसेना प्रमुख हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा प्रमुख उद्योग मूरी में स्थापित है? उत्तर होगा एल्यूमिनियम उद्योग। ध्यान देंगे मूरी जो है वो रांची के लगभग में है, कुछ दूरी पर, तो ये झारखंड राज्य में आएगा।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सापेक्ष निर्धनता का अर्थ है, उत्तर होगा आपका आर्थिक असमानताएं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि का विवाद जो उच्चतम न्यायालय के समक्ष था वह किस प्रकार का था? तो आपने सुना होगा बहुत बार इस वर्ड का चर्चा किया गया था कि सिर्फ और सिर्फ यह एक जमीन का विवाद है और जमीन का विवाद है तो इसमें मालिकाना हक की बात कही गई थी, और जब ऐसी बात आती है तो वो टाइटल सूट का केस माना जाता है। अर्थात यह एक टाइटल सूट का केस था, जिसको हिंदी में कहें तो कहा जाएगा स्वत्वाधिकार मुकदमा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो उत्तर होगा बिहार। वैसे भी बिहार पूरे भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या में तीसरे स्थान पे है। पहले पे है उत्तर प्रदेश, दूसरे पे है महाराष्ट्र और तीसरे पे है बिहार। जबकि जनसंख्या घनत्व की बात कही जाए तो सबसे पहले नंबर पे बिहार आता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? उत्तर होगा ग्वालियर में। ध्यान देंगे तानसेन जो थे इनके बचपन, इनका अब ओरिजिनल नाम जो था वो रामतनु पांडे था। साथ ही साथ यह अकबर के नवरत्नों में से एक थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो भले ही इसका नाम अर्थशास्त्र है, लेकिन कौटिल्य ने अपने समय में एक राजा तैयार किया था और अपनी बुद्धि के दम पे किया था, तो जरूर ही उन्होंने राजनीति से संबंधित बात सीखी होगी। तो जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है वह राजनीतिक नीतियों के बारे में जानकारी देता है, एक राजा, एक इंसान के चरित्र कैसे होने चाहिए। तो इसका आंसर होगा राजनीतिक नीतियां। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? उत्तर होगा एडवोकेट जनरल। जहां भी आपको थोड़ा सा दिक्कत लगे कि इसका और डिटेल मुझे चाहिए था तो आप मुझे बता देंगे, क्योंकि समय का भी अभाव है तो उसी हिसाब से इस चीज़ को बनाया जा रहा है ताकि वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबा नहीं हो सके। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बल का गुणनफल है, तो आपको पता होगा बल को संबोधित किया जाता है एफ से, और F is equal to M A होता है। तो एम हो गया मास और ए हो गया एक्सेलरेशन, यानी कि द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल है। तो उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वीर कुंवर सिंह ने सन अठारह ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया? आप सभी को पता है कि वीर कुंवर सिंह आहार आरा के थे और आरा बिहार में पड़ता है, तो बिहार आंसर हो जाएगा इसका। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? तो आपका उत्तर होगा <coughs> अल्मीडा। क्या होगा? अल्मीडा। अब ध्यान देंगे कि सबसे पहले तो पहुंचे थे वास्को डी गामा, लेकिन यहाँ पे बात कर दिया वायसराय की, तो उस स्थिति में आंसर होगा अल्मीडा। अल्मीडा पहुंचा था हमारे यहाँ 1505 में और यह 1505 से लेकर 1509 तक यहाँ पे रहा और इसने अधिक से अधिक राज्यों को पर अधिकार करने के लिए या फिर अपने मिलाने के लिए, अपने अधिकार क्षेत्र में लेने के लिए ब्लू वाटर पॉलिसी भी लाई। और ये बहुत फेमस क्वेश्चन है कि ब्लू वाटर पॉलिसी का संबंध किससे है, तो आप याद रखेंगे अल्मीडा से। इसके बाद पुर्तगाली उपनिवेश का दूसरा वायसराय जो आया वो था अल्फांसो अल्बुकर्क। कौन था? अल्फांसो अल्बुकर्क, जो 1509 से लेकर 1515 ईस्वी तक भारत में रहा। और अगर आपसे एक प्रश्न बनेगा कि पहले कौन आया था, तब तो आंसर हो गया अल्मीडा, लेकिन पुर्तगालियों का भारत में वास्तविक संस्थापक किसे जाना जाता है, तो ध्यान देंगे कि उसका उत्तर हो जाएगा आपका उस स्थिति में अल्फांसो अल्बुकर्क। और इसी के नाम पर अल्फांसो जो आम का एक प्रजाति है वो भारत में विकसित हुआ तथा पुर्तगालियों ने ही भारत में आम की खेती सर्वप्रथम शुरू कराई। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन और भी यहाँ से बनने का चांस है, उसे भी देख लेते हैं कि पुर्तगालियों का तीसरा गवर्नर कौन था, तो नानो डी कुन्हा था। क्यों यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि क्योंकि नानो डी कुन्हा ने ही पुर्तगालियों की प्रथम राजधानी कोचीन को बनाया, यानी भारत में पुर्तगालियों की प्रथम राजधानी किसने स्थापित की, तो नानो नानो डी कुन्हा ने स्थापित की। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ? उत्तर है कनिष्क। और चौथी बौद्ध संगति भी कनिष्क के समय में भी ही हुई थी। आगे बढ़ते हैं। भारत में सर्वाधिक सुलभ माध्यम क्या है? तो भारत में सर्वाधिक सुलभ माध्यम वर्तमान सिनेरियो में समाचार पत्र है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में पहली बार वैज्ञानिक तरीके से राष्ट्रीय आय की गणना करने वाले अर्थशास्त्री हैं। उत्तर है वी के आर वी राव. उत्तर क्या था? वी के आर वी राव. अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो उत्तर है राष्ट्रीय विकास परिषद, यानी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा लॉर्ड कर्जन का योगदान नहीं था? तो आपको पता है कि पुलिस सुधार के बारे में लॉर्ड कर्जन ने काम किया था, बंगाल विभाजन भी इसी के समय में हुआ था, सेना एवं न्यायिक सुधार पे भी इसने काम किया था, लेकिन जो सती प्रथा है वो लॉर्ड विलियम बेंटिक के शासनकाल में हुआ था, राजा राम मोहन राय उनके समकालीन थे उस समय के। तो यही आंसर नहीं होगा, यानी ऑप्शन डी इसका आंसर होगा।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सेबी का मुख्यालय कहाँ है? SEBI S E B I, तो इसका आंसर होगा मुंबई में। सेबी से संबंधित अगर आपको डिटेल फैक्ट चाहिए तो आप मुझे कमेंट में जिस जिस क्वेश्चन का बोलेंगे उसका मैं आपको इन डिटेल फिर से एक और वीडियो बना के शॉर्ट वीडियो मैं आपको दे दिया करूंगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। समाचार पत्र रस्त गोपचर यानी जिसका मतलब होता है सच बताने वाला का संबंध निम्न में से किस धर्म के सुधारों में सुधारों से था? उत्तर है पारसी धर्म। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता से संबंधित है? उत्तर है छब्बीसवां अनुच्छेद 26, जो आपको कहीं भी अपने धर्म को मानने के लिए, धर्म के प्रचार के लिए आपको स्वतंत्रता देता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मुंबई शेयर बाजार की स्थापना कब हुई? उत्तर है 1875 ईस्वी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष कौन प्रकाशित करता है? उत्तर है वित्त मंत्रालय। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? मैंने इस चीज को कुछ देर पहले ही अभी डिस्कस किया कि पहली पंचवर्षीय योजना को कृषि लक-, कृषि का लक्ष्य रखा गया तथा दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग पे काम किया गया। पहली पंचवर्षीय योजना हैराड डोमल मॉडल पे आधार मॉडल पे आधारित था, जबकि दूसरा पीसी महालनोबिस पे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री ग्रामीण ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य था गांवों को मुख्य सड़क से जोड़ना, ये भी सही है। पक्की सड़क बनाना, ये भी सही है। था क्या कि जब अटल जी की सरकार थी तो उस समय उन्होंने प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना इसका नाम रखा था, जिसका शॉर्ट फॉर्म देखने पर लगता था पीएमबीजेपी। और इसी को कहीं आगे चल के जब कांग्रेस की सरकार बनी तो उन्होंने नाम परिवर्तित किया और लिखा प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। गूगल ने किस वेब ब्राउजर को विकसित किया? उत्तर है क्रोम। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बिहार में औद्योगिक पिछड़ेपन का कारण क्या है? तो बिहार में औद्योगिक पिछड़ेपन का कारण वित्त का अभाव भी है, शक्ति यानी एनर्जी का भी अभाव है और कच्चे माल भी का भी अभाव है, क्योंकि बिहार में वर्तमान में कहीं कोई खाद्यान्न नहीं है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से देश सार्क के सदस्य नहीं हैं? तो सार्क के बारे में थोड़ी सी जानकारी गैदर करते हैं। ध्यान देंगे, सार्क का फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. अब ध्यान देंगे यहाँ से आप कि इसमें कुल आठ देश शामिल हैं और वो देश कहाँ से हैं? तो वो देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन के हैं। अब इसका उद्देश्य क्या है? तो ये आठ देश मिलकर के आर्थिक और राजनीतिक मुद्दों पर चर्चा करते हैं, यानी यह एक आर्थिक और राजनीतिक संगठन है। स्थापना इसकी हुई 8 दिसंबर 1985 को। और कौन-कौन से देश हैं उनका मैं नाम दोहराता हूं ताकि आप ऑप्शन को हटा पाएंगे।
तो भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, नेपाल है, मालदीव है और भूटान है। तो इस तरह से ये सारे नाम आपके ऑप्शन में हैं। नहीं, ईरान एक फालतू ऑप्शन लग रहा है, तो ईरान को छोड़ करके बाकी सभी आंसर हो जाएंगे, यानी कि आपका इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका और अफगानिस्तान। सॉरी, अफगानिस्तान नहीं। तो अगले ऑप्शन की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के उपराष्ट्रपति चुने जाने की अर्हता के संबंध में सही नहीं है? तो ध्यान देंगे, भारत का नागरिक होना चाहिए, सही है। आयु 35 वर्ष पूरा होना चाहिए, ये भी सही है। वह कोई लाभ के पद पर धारण नहीं करता है, यह भी सही है। वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अर्ह है, ये गलत है। अगर ऑप्शन की बात करें तो, तो सी ऑप्शन ही इसका आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और आखिरी प्रश्न की तरफ। विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, उत्तर है 22 अप्रैल को। ध्यान देंगे, मैंने अपने तरफ से एक ईमानदारीपूर्ण प्रयास किया सॉल्यूशन देने का। मैं मानता हूं कुछ प्रश्न हैं जिनके सॉल्यूशन मैं नहीं दे सका क्योंकि वो मेरी नज़र में उतने महत्वपूर्ण नहीं थे, साथ ही साथ समय को भी मुझे ध्यान में रखना था। तो आपको अगर लगता है कि नहीं ये प्रश्न आपको जानना चाहिए था, तो जो व्हाट्सअप नंबर दिया है वो, या फिर आप सबसे अच्छा होगा कि वहीं पे कमेंट कर दें, मैं उस कमेंट को सीरियसली पढ़ता हूं और मैं आपके एक एक जवाब, एक एक प्रश्न का जवाब इन डिटेल में लिख करके, या फिर अगर 10-12 की संख्या में प्रश्न हुए तो उनके वीडियोस बना करके इसी तरह से डाल दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, फिर मिलेंगे अगले टेस्ट में इसी तरह के सॉल्यूशन के साथ।